जज साहब अपनी ही माँ को आश्रम में छोड़ आए। आश्रम में माँ पर नजर रख सके इसलिए उधर के चौकीदार से दोस्ती कर ली और कुछ पैसे भी दे दिए। जज ने चौकीदार को अपनी दिल की बात आंखों में आंसू के साथ बताई तो बोले, घर में पत्नी है जो माँ से बदतमीजी से पेश आती है और पत्नी के कहने पर दोनों बच्चे ने भी माँ से बात करना बंद कर दी है। माँ को अकेलापन लगने लगा। इन सब वजहों से दिन भर रोती, इसलिए आश्रम छोड़ने के लिए आ गया। तो चौकीदार ने कहा, जज साहब आपके सामने सारे सबूत थे कि कौन सही है और कौन गलत, लेकिन अपनी ही माँ के साथ आप इंसाफ नहीं कर पाए तो औरों के साथ आप क्या इंसाफ करते होंगे। ये बात जज साहब के दिल को चुभ गई। चौकीदार की इतनी सी बात का इतना असर हुआ कि दो रात नींद नहीं आई, दो दिन से खाना नहीं खाया और कोर्ट भी नहीं गए। ऐसा लग रहा था जैसे चौकीदार ने जज साहब की दुनिया हिला दी। जज साहब अपने घर के रूम से बाहर आए तो दोनों बच्चे और पत्नी खाना लेकर इसी इंतजार में खड़े हैं कि कब खाना खाएंगे। तभी जज साहब ने एक कागज पत्नी को और दो अलग-अलग कागज बच्चों के हाथ में थमा दिए। कागज की एक लाइन पढ़ते ही पत्नी के हाथों से थाली गिर गई। जज साहब बोले, तुम्हें तलाक दे रहा हूँ, और बच्चों से कहा, आज से मेरी सारी प्रॉपर्टी आप दोनों की है, मुझे कुछ नहीं चाहिए। बच्चों ने जबरदस्ती कुर्सी पर बिठाया, हाथ जोड़कर पैरों में गिरकर इन सब का कारण पूछा तो आंखों में आंसुओं के सैलाब के साथ जज साहब बोले कि मैं मेरी पैंसठ वर्ष की माँ को आश्रम छोड़ के आया हूँ, अनजान लोगों के भरोसे छोड़ के आया हूँ और आप सब कारण पूछ रहे हो। हम लोगों को शर्म आनी चाहिए। रोज मेरे कोर्ट से आने के बाद माँ रोती थी कि बेटा मुझे Oldage home में शिफ्ट कर दो। आप में से किसी ने भी माँ से सीधे मुंह बात तक नहीं की और ये भी भूल गए कि जज को आज पूरा शहर सलाम कर रहा है, उसी जज को बनाने में उसका कितना बड़ा रोल है। कभी दूसरों के घरों में काम पर जाती तो मुझे अकेला माँ नहीं छोड़ती थी। ऐसी भगवान समान माँ को मैंने आश्रम में छोड़ दिया और वो भी ऐसे लोगों के भरोसे जिन्हें ये तक नहीं पता कि माँ को क्या बीमारी है। खुद को कोसते हुए जज साहब कहते हैं, दूसरों पर फैसला सुनाने वाला आज मैं खुद हार गया। मैं जज नहीं बल्कि गुनहगार हूँ और मैंने जो गुनाह किया है वो शायद कानून तो माफ कर दे, लेकिन ईश्वर के कोर्ट में वो कभी माफ नहीं होगा। ये कहते हुए जज साहब बोले कि अब मैं अपने पापों को प्रायश्चित करने जा रहा हूँ। मैंने अपना सब कुछ आप लोगों को सौंप दिया है और अब अपनी माँ के साथ आश्रम में रहूंगा और उनकी सेवा करूंगा। पत्नी से जज साहब ने कहा, याद रखना आज तुमने उस माँ को आश्रम भिजवाया है, तुम भी एक माँ हो, कल तुम्हें भी कोई आश्रम भिजवाएगा, तब तुम्हें मेरे शब्दों का अर्थ सही मायने में पता चलेगा। ये बात बोलकर जज साहब निकल लिए अपनी माँ के पास। आधी रात को चौकीदार भी जज साहब को देखते हुए चौंक गया। अंदर देखा तो माँ सो रही थी। करीब जाकर देखा तो पूरे परिवार की तस्वीर से लिपटकर रोते हुए माँ सो गई थी। आश्रम का प्रशासन भी जग गया क्योंकि पीछे पीछे माँ और बच्चे भी आ गए। उन्हें यह एहसास हो गया था कि उन्होंने क्या पाप किया है। आश्रम की एक कर्मचारी बोली, हम इन्हें आपको नहीं सौंप सकते, क्या पता कल आप इन्हें मार दो। ये सुनते ही जज साहब की पत्नी के दिल में से बहुत दर्द हुआ तो बोल उठी कि मैडम जी, शायद हमारे हाथों बहुत बड़ा पाप हुआ है, लेकिन अब हम इन्हें मारने नहीं बल्कि एक नया जीवन देने जा रहे हैं। आश्रम के सभी बुजुर्गों की आंख में आंसू थे, सब के सब रो पड़े। खुशी के आंसुओं के साथ माँ को घर ले आए। लेकिन वही आश्रम में अनेक आंखें ऐसी थी जो किसी न किसी का इंतजार कर रही थी। दोस्तों, इस कहानी का उद्देश्य तो आप सब समझ ही गए होंगे, इसीलिए अपनी माँ को जिन्होंने तुम्हें पाल पोस कर बड़ा किया है उसकी सेवा करो। जब उन्हें तुम्हारी जरूरत है उनके पास रहो, ना कि उन्हें अनदेखा करके उन्हें आश्रम में भेज दो। अपनी पत्नी की बात मानकर उन्हें आश्रम में भेजना बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि आपकी भी पत्नी कल को माँ है, वो भी ओल्ड होंगी। जब उन्हें इस चीज का एहसास होगा तब उन्हें अपने आप पर पश्चात होगा। बाद में पछताने से कुछ नहीं होता, इसलिए अपने बुजुर्ग माता-पिता की सेवा कीजिए, ना कि उन्हें Oldage home में शिफ्ट कीजिए।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।